हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर ग्यारह, जो कि क्लास टेंथ के लिए है। विषय आपका हिंदी है, डेट है 30 जुलाई दो हज़ार इक्कीस। आप अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको एक पोएम दे रखी है, पद्यांश दे रखा है, उसे ध्यानपूर्वक पढ़ना और जो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे गए उनका आंसर करना है। नीलांबर परिधान हरितपट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर है, नदियाँ प्रेम प्रभा फूल तारे मंडल हैं, बधिजन खृद वृद्ध शेफन सिंहासन है, परमहंस सम वाक्याल में सब सुख पाएँ, जिसके कारण धूल भरे हीरे कहलाएँ, हम खेल कूदे हर्षयुत जिसकी प्यारी गोद में, हे मातृभूमि तुझको निरख मग्न क्यों ना हो मोद में। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है, शीतल मंद सुगंध पवन कर हर लेता श्रम है, षट ऋतुओं का विविध नृत्य युद्ध अद्भुत क्रम है, हरियाली का फर्श नहीं मखमल से कम है, करते अभिषेक पयोद है बलिहारी इस विश्व की, हे मातृभूमि तू सत्य ही संगुण मूर्ति सर्वेश की। जिसकी राज में लोट लोट कर बड़े हुए हैं, घुटनों के बल सरक सरक कर खड़े हुए हैं, शुचि सुधा सींचता रात में तुझ पर चंद्र प्रकाश है, हे मातृभूमि दिन में तरणी करता तम का नाश है। जिसमें पृथ्वी में मिले हमारे पूर्वज प्यारे, उससे हैं भगवान कभी हम रहे ना न्यारे। लोट लोट कर वही हृदय को शांत करेंगे, उसमें मिलते समय मृत्यु से नहीं डरेंगे। उस मातृभूमि की धूल में जब पूरे सन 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 जाएँगे, होकर भव बंधन मुक्त हम आत्मरूप बन जाएँगे। ये जो आपकी पोएम थी, पद्यांश था, वो बहुत ए, आ, हमें मातृभूमि के बारे में बताया गया कि मातृभूमि हमारे लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, कितना उसके बारे में गुण हमें बताया गया कि अगर हम इसी में लेट लेट के इसमें घुट घुटने टेक टेक के ही हम बड़े हुए हैं और हम इससे इसी की हरियाली में हमारा पूरा जीवन है। ये दिन में इसे धूप तड़पाती है, पर जो रात का सींचते रात में रात में जो चंद्र प्रकाश होता है वो उसे शीतल करता है। और इसके जो पूर्वज हैं, हमारे जो पूर्वज हैं, हमारे बड़े हैं, वो भी इसमें ही आए थे, इसी के से गए हैं। आज भी अगर हम पृथ्वी धरती पर लौटते हैं, खेलते हैं, तो हमारे हृदय को शांति मिलती है। हमें मृत्यु से नहीं डरना चाहिए, क्योंकि मातृभूमि की धूल में ही हम सनेंगे लास्ट में, यानी उनकी हमें जलाया कहाँ जाएगा, मातृभूमि की धूल में ही, और बंधन मुक्त भी हम आत्मरूप बन जाएँगे। तो यही आपकी पद्यांश में बताया गया था। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको दे रखा है, निम्नलिखित शब्द के अर्थ लिखिए। नीलांबर, परिधान, पट, रत्नाकर, प्रभा, पयोद, सर्वेश, रज, तरणी। तो आप इसका आंसर करेंगे।
नीलांबर का हो जाएगा नीला आकाश, परिधान का हो जाएगा कपड़े, पट का हो जाएगा सतह, रत्नाकर का हो जाएगा सागर, प्रवाह का हो जाएगा बहाव, पयोद का हो जाएगा बादल, सर्वेश का हो जाएगा ईश्वर, रज का हो जाएगा धूल, तरणी का हो जाएगा सूर्य। प्रश्न नंबर एक है, प्रस्तुत काव्यांश में हरित पट किसे कहा गया है? अपने शब्दों में लिखिए। तो आप इसका आंसर करेंगे, यहाँ हरित पट शस्य श्यामला धरती को कहा गया है, यानी मातृभूमि को कहा गया है, जिस पर चारों ओर फैली हरियाली मखमल से कम सुंदर नहीं है, जिसमें चारों तरफ पेड़ पौधे हरियाली, वो किसी मखमल से सुंदर नहीं है, वो इतनी सुंदर है कि हम बता नहीं सकते हैं। प्रश्न नंबर दो है, कवि ने अपनी मातृभूमि की किन किन विशेषताओं का वर्णन किया गया है? तो किन किन विशेषताओं का बताया गया है, तो आप इसका आंसर करेंगे, कवि के अनुसार मातृभूमि के हरे भरे तट पर आकाश नीले रंग के वेस्ट की तरह शोभित है। सूर्य और चंद्र इस भूमि का मुकुट है, यानी सूर्य और जो चंद्रमा है वो मुकुट है, और समुद्र करधनी है, नदियाँ प्रेम प्रवाह है और फूल तारे आभूषण है। इस तरह की ईश्वर साकार मूर्ति है मातृभूमि, यानी ईश्वर ने जो एक ऐसा मातृभूमि हमारी उसे ऐसा मूर्ति बताया जिसमें जो सूर्य चंद्र है वो उनके मुकुट है, प्रेम नदियाँ उनकी प्रेम है, फूल तारे उनके आभूषण है। तो ये आपको प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे। प्रश्न नंबर तीन है, कवि ने मातृभूमि को ईश्वर का साकार रूप किस आधार पर बताया? तो ईश्वर के जैसा क्यों बताया, ईश्वर का एकदम साकार रूप? तो आप इसका आंसर करेंगे, मातृभूमि को कवि ने ईश्वर का साकार रूप बताया क्योंकि ईश्वर की तरह ही मातृभूमि का मुकुट सौर्य चंद्र के समान है, शेषनाग का फन सिंहासन के समान है, बादल निरंतर जिसका अभिषेक करते हैं, पक्षी प्रातः चहचहाकर गुणगान करते हैं। इसी आधार पर कवि ने मातृभूमि को ईश्वर का साकार रूप कहा गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर चार, प्रस्तुत कविता में किस रस एवं अलंकार का प्रयोग हुआ है, नाम एवं उसकी विशेषता लिखिए। तो आप इसका आंसर करेंगे, प्रस्तुत कविता में श्रृंगार रस तथा मानवीकरण तथा अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति है तथा इसमें सौंदर्य प्रेम का वर्णन किया गया है। मानवीकरण अलंकार में अचेतन वस्तुओं पर मानवीय क्रियाओं का आरोपण किया जाता है, जहाँ पद के अंत के एक ही वर्ण और एक ही स्वर में की आवृत्ति हो उसे अन अनात्रिप्रास अलंकार कहते हैं। तो आप ये कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर पाँच, प्रस्तुत कविता का उचित शीर्षक लिखिए, यानी एक आपको हेडिंग टॉपिक नेम देना है तो आप लिख देंगे मातृभूमि, यही इसका सबसे उचित शीर्षक हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन है, उक्त चित्र को पहचान कर उनका नाम लिखिए और हिंदी साहित्य में इन्हें क्या उपाधि दी गई है। तो आप इन्हें पहचान सकते हैं। तो ये कौन है, आप इनका नाम लिखेंगे। दिए गए चित्र कवि मैथिली शरण गुप्त का है। हिंदी साहित्य में इन्हें उष्ट कवि की उपाधि दी गई, यानी ये बहुत उष्ट कवि हैं। आप इनका इनका नाम लिख लेंगे मैथिली मैथिली शरण गुप्त।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जिस प्रकार प्रकृति के पर्यायवाची शब्द है, जैसे प्रकृति के पर्यायवाची शब्द है स्वभाव, फितरत, प्रवृत्ति, मनोवृत्ति, मिजाज, उसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो आपको इनके भी लिखने हैं। सुधा का हो जाएगा अमृत, पीयूष, सोम, परिधान का हो जाएगा वस्त्र, पट, चीर, निर्जल का हो जाएगा पानी, सलील, खग का हो जाएगा पक्षी, पंछी, परिंदा, तरणी का हो जाएगा दिनकर, दिवाकर, भास्कर, सूर्य। तरणी का अर्थ क्या होता है? सूर्य होता है। अब एक और जो लास्ट प्रश्न दिया गया है, प्रकृति से संबंधित एक कविता की रचना कीजिए। ये आपकी एक गतिविधि है, तो आप इसका आंसर करेंगे। धूप जब मीठी लगने लगी, सर्दी कुछ कम लगने लगे, मौसम में बहार आने लगे, ऋतु दिल को लुभाने लगे, मान लेना वसंत आ गया। तो यानी प्रकृति से संबंधित है, आप समझ ही रहे हैं। रंग बसंती छा गया, चाँद भी जब खिड़की से झांकने लगे, चुनरी सितारों की झिलमिलाने लगे, यौवन जब फाग गीत सुनाने लगे, गुनगुनाने लगे, चेहरों पर अब रंग अबीर गुलाल छाने लगे, मान लेना वसंत आ गया, रंग बसंती छा गया। तो ये प्रकृति पर एक बहुत सुंदर सी कविता मैंने जो आपको दी है वो आप लिख लेंगे। आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत खुशी मिलती है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching video, bye bye guys.